हेलो बच्चो कैसे आप सभी लोग आज हम हम हमारे इंग्लिश का चैप्टर 11 करने वाले हैं उसके हम कोश्चन अन्सेस करेंगे ठीक है जिसका नम है बी आ गूड स्पीकर लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को तो आपको हमारे सारे वीडियोज मिल जाएंगे ऊके चोल भी स्टार्ट करते हैं पहले देखो कि आपको मीनिंस मतलब की शब्दार्त आपको है इसमें फस्ट क्या देखो आपको नर्वस मतलब क्या होता विदाउट कॉन्फिदेंस मतलब की बहुत ज्यादा घबरा हो आप बोल सकते हो घबराना ओके सेकंड के आपको देखो audience audience मतलब क्या होता है a group of people gathered in one place to watch or listen to a play or speaker क्या बोल रहे कि audience मतलब क्या होता है कि बहुत सारे लोग कोई एक जगह पर जमा होते हैं किसी को सुनने के लिए या कोई play देखने के लिए ठीक है मंबल मतलब क्या होता है to speak unclearly and quietly so that the words are difficult to understand मतलब क्या होता है कि एकदम धीरे धीरे बोलना जिससे की कोई सामने वाली की बात समझ नहीं पाए ठीक है उसको समझ नहीं पाए मतलब ऐसे करते हैं उसको बोलते हैं मतलब साफ नहीं बोलना धीरे धीरे एकदम बोलना अब दोख्वा आगे आपको क्या है यहाँ पर फोट में आपको क्या दिया गया है फोट में आपको ओपलेजर का फ्रेजर मतलब क्या होता है friendly और easy to talk मतलब कि आप बल सकते हों जो friendly रहे मतलब जो अच्छेolia मतल neighbours बोलते हैं फिफ्थ का इंटरप्ट, इंटरप्ट मतलब क्या होता है to say something that will stop a person from speaking for a short period of time मतलब कि कोई ऐसी बात बोल देना जो सामने वालों को कुछ देर के लिए बोलने के लिए रोक दे, ठीक है फिफ्थ का है सीख, सीख मतलब क्या होता to try to find or get something मतलब कि किसी चीज को ढूणना या पाना ठीक है, कोशिश करना किसी चीज को ढूणने या पाने की 7th का rehearse, rehearse मतलब क्याता है to practice something in order to prepare it for public performance मतलब कि कोई चीज की तैयारी करना ताकि public के सामने, मतलब कि लोगों के सामने वो perform किया जा सके बोला जा सके तो उसको बलता है rehearse आपने सुना और rehearsal करते हैं जभी कोई scene रहते है नाटक का या तो कोई shooting का तो वही होता है, मतलब लोग पहले से उसकी तैयारी करते है कि मुझे ऐसे बोलना है, तो उसको यह rehearse बोलते है ठीक है, आगे भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा पाच्वी क्लास के, तो होई बोले हो पैसे जो हमने किया है तो उसमें जो दिया गया है उससे आप agree करते हो या नहीं आपको बताने पहला कहा है, you should always speak softly but clearly यहापे क्या बोले, कि आपको हमेशा धीरे धीरे लेकिन साफ बात करना चाहिए, तो यह सही है गलत है, यह सही है, ठीक है शेगन कहा है, in a discussion you should share your ideas with others अब क्या बोले है, कि जब आप कोई चर्चा में रहो, मतब आप जब किसी से कोई बात करो, तो आपको अपने भी जो ideas है, जो आपके विचार है वो आपको बातने चाहिए, दूसरों से तो यह क्या है, यह सही है तो आपको yes लिखना है, ठीक है अब देखो, आगे क्या है third में क्या है, if you don't understand something, don't let the others know about it, देखो, क्या यह आपर बोला है कि अगर आपको किसी कोई बात समझ में नहीं आ रही है, तो आपको सामने वाले को बताना नहीं चाहिए, नहीं, यह गलत है आपको सामने वाले को बताना चाहिए लेकिन अच्छे से, गुस्से में नहीं और एकदम हार्श तरीके से नहीं, बत्तमीजी से नहीं, आपको अच्छे से पूछना है कि मुझे ये बात समझ में नहीं आई है, आप प्लीज वापिस मुझे बता सकते हो, इस तरीके से, ओके, अब दो को आगी किया आपको, यहाँ पे, फोट में क्या दिया गया है, अब देखो क्या बहुत है, कि कोई अगर आप से, चर्चा कोई बात की करे, या कोई अगर आपको लगातार बोलते रह 나 चाहिए, वो जब बात कर रहा है, उसके बीच में, नहीं यह गलत है, अगर कोई आप से बात करे, तो आपको उसकी बात, चुप होकर शानती से सुनना च तो यह नो रहेगा कि हमें भीच भीच में बात नहीं करना है फिफ्ट का यू शुड लुक एड़ परसें यू अब यहां पर कहा बोले कि आप जिस इंसान से बात कर रहो आपको इस इंसान की तरफ देखते रहना चाहिए यह सही है देखो अगर आप जो इंसान से बात कर रहो इसकी तरफ देखते रहोगे तभी वो इंसान को लगेगा ना कि यह मेरी बात पर ध्यान दे रहा है अगर वो आपसे बात कर रहा है आप इधर उदर देखोगे उसे लगेगा तो यह तो मेरी बात पर ध्यानी नहीं दे रहा है ओके शिक्स क्या है वेन यू वांट टो मेक अ स्पीच देरस नो नीड टो थिंक अबाउट इट इन एडवांस अगर आप कोई स्पीच देने वाले हो तो आपको पहले से उसके बारे में नहीं सोचना चीए यह गलत है अगर आप कोई भाशर देने जा रहे हो या स्पीच देने जा रहे हो तो आपको पहले से उसके बारे में सोचना चाहिए ना और लिखके रखना चाहिए ना क्या आप बोलने वाले हो स्टेज पर जाके उसका rehearsal भी पहले से कर लेना चाहिए पहले से आपको शीशे में देखके बोल लेना चाहिए कि आपको वहाँ पर जाके जब आप भाशावर दो तो आपको अच्छे से याद रहे ठीक है अब आगे दुखो आपको क्या है यहाँ पर कुछन नमबर थ्री में आपको यहाँ पर दिया गया है Think about what you do and what you must learn to do when you speak क्या बोले कि आपको सोचना है कि जब आप किसी से बात करते है तो आप क्या बोलते हो और आपको क्या सीखना चाहिए बोलते है समय Make a list of such do's and don'ts for yourself और क्या बोले कि ऐसे एक list बनाओ जिसमें कि यह आपको करना चाहिए और यह नहीं करना चाहिए उसमें लिखा हो बोलते समय आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, जब आप किसी से बात करो तब, तो दोगो यहाँ पर लिस्ट बनाया हुए है, डूस और डॉस की, ठीक है, पर दोगो डूस, मतलब कि आपको यह करना चाहिए, क्या, must speak softly, मतलब कि आराम से धीरे से बात करना चाहिए, सेकं चिला कर बात नहीं करना चाहिए, प्यार से अच्छे से बात करना चाहिए, सेकंड का है, must not be rude, मतलब कि जब आप बात करो, तो rude नहीं हो, मतलब कि बहुत ज़्यादा गुस्से में बात मत करो, आराम से बात करो, अपनी चीजों को explain करते समय, आप ज़्यादा ऐसे गुस्स Q4 में देखो आपको क्या दिया गया है, this is the polite expression we use when we speak, अब क्या बोल रहा है, कि जब हम किसी से बात करते हैं, तो हम कौन से polite expression, मतलब कि जो हम अच्छे से नर्म, मतलब कि ज़्यार से बात करते हैं, तो एक्स्प्रेशन जो है न, वो आपको लिखना है, तो देखो क्या है, ह एक्सक्राइब है, पैस्प्रेशन का सेबाल करते हैं, तो हम किसी से कुछ साइड होने बोलना हो, एक्सक्यूस मी बोलते हैं, इससे इसे जा espaçoher नो हम बात करते स warranties, इन सारे शब्दों का इस्ते बात इस बात semana है, इन सारे शब्दों का आपको क्या है, फिफ्ट में क्या है, कोशन नमबर फिफ्ट में यहां पे आपको दिया गया है, लुक अट जा स्पीकर इन इच पिक्चर, अब क्या बोले कि जो लोग बाते कर रहे हैं, हर एक फोटो में, हर एक तस्वीर में, उनको आप देखो, और आपको बताना है, कि सारे पिक्चर में जो लोग बात कर रहे हैं, यह सब में, पांचों में, वो लोग क्या अच्छे बात करने वोले हैं, अगर हां, तो उसकी वज़ा बताओ, ठीक है, अगर हां या ना जो भी हो, उसकी वज़ा बताओ, तो देखो, पहले अगर हम आपको पहले से याद रहना चाहिए, आपको पहले से याद रहना चाहिए, इसकी वज़ा आपके आपने बोलो, तो इसके बैट स्पीकर है, और इसकी वज़ा आपके से लिखोगे, और इसकी वज़ा आपके से लिखोगे, there are too many papers on the table, this can lead to confusion while speaking, क्या बोलना है, टेबल पर बहुत सारे papers है, तो इसकी वज़े से वो बच्ची को confusion हो सकता है, कि मुझे क्या बोलना है, क्या नहीं, she is also reading her speech and not looking at the audience, और बच्ची क्या कर रही है, वो अपना जो भाशड है, उसको paper में से पढ़ रही है, और जो वहाँ पे लोग, जो जनता मौजूद है, उनकी तरफ द लाद रहता, तो यह क्या है, एक bad speaker है, ठीक है, अब देखो picture two, picture two में आप देखोगे, यहाँ पे देखो, आप यहाँ पे एक दादाजी है, देखो यह दादाजी कुछ बोल रहे है, जोर जोर से बोल रहा है, और यह देखो यह बेचारे सुनके बोर हो गए है, और यह दे The audience is bored and 1 person is actually asleep किया तरहला कि यह तौल में IT, जो चुल समय कि जो ﷺ आसलो आटिए घ्ग में था कुछ आप का वह दूम गया है आप प् की चूछ अठिक्ट उका है डिकल्ड गय感ि से Гiddy में तो इसक भी बात करती है तो समय को सब दूमने के घ्ग ओल जॉपन unknown no thought is given to the other person's feeling and interest और यहां पर का बोल रहे है कि वो जो दादा जी है वो दूसरे के बारे में सोची नहीं रहे है कि उसको सुनना या नहीं या उसको बोलना है या नहीं तो ऐसा इंसान bad speaker होता है ठीक है अब दोको third picture आपको क्या है यहां पर दोको third picture में आप देख सकते एक बच्ची है जो speech दे रही है ठीक है वो दोको एकदम audience की तरफ से तरफ देखकर बोल लिए है उसने खली paper रखा एकदम arrange करके कि अगर गलती से वो बूली तो अपने paper में देख ले उसको पहले से याद है इसके लिए दोको सामने देखकर वो बोल लिए और एकदम हस के अच्छे से बोल रही है तो आप कैसे लिखोगे यहां पर अब थार्ड वाले में लिखोगे picture three good speaker मतब कि एक अच्छी speaker है बच्ची कैसे she looks confident and is looking at the audience while speaking मतब कि यह जो बच्ची है वो एकदम confident लग रही है मतब उसको खुद पर भरोसा है और वो जनता को मतब जो audience है वहां पर उनकी तरफ देखकर बोल रही है though her written speech is with her she is not referent to it क्या बहले है कि भले से जो उसका भाशन लिखा हुआ है वो उसके पास है टेबल पर रखा हुआ है लेकिन वो देख नहीं रही है अब देखो यहां पर देख सकते हो बहले से बच्ची के पास वो paper है जिसमें उसने अपने speech लिखी हुए लेकिन उसकी तरफ देख नहीं रही है क्योंकि उसने किसलिए रखा है हम देखेंगे यहां पर क्या है देखो यह जो देखो जो बच्चा है इतनी धीरे धीरे से बोल रहा है कि सामने वालों को अपने कान ऐसे लगा के सुनने पड़ रहे है तो यह क्या हो गया यह भी bad speaker हो गया हम कैसे लिखेंगे यह बच्चे के बारे में बच्चे के बारे में too soft the audience cannot hear him मतलब कि यह जो बच्चा है बहुत धीरे बोल रहा है कि यहां तक कि जो सुनने वाला है उसको सुनी नहीं पा रहा है ठीके अब आखरी देखो आखरी में क्या है हमें यह देखो मतलब कि यह good speaker इसके लिए है क्योंकि वो अपने लिसनर की तरफ देख कर बोल रही है और उसका जो expression है दोनों जन के चेहरे पर वो खुशी वाला है मतलब कि दोनों जन खुश है एक दूसरे से बात करते हुए ठीक है बच्चो तो यहां पर हमारा यह chapter complete हो गया है अभी अगले वीडियो में मैं आपको दूँगा 12 chapter दोखो इसके questions भी मैं लिखके रखें तो आप चैनल को subscribe कर दो अगले वीडियो में यह आपको मिल जाएगा और जो chapter मैं ने अभी आपको कराया है आप इसको अच्छे से पढ़ लो और learn कर लो तक कि अगर आपका test हो तो आपके full marks है मिलते हैं अभी अगले वीडियो में अगर आपको यह उडियो अच्छा लगा हो तो आप इस उडियो को like करो चैनल को subscribe करो और इस उडियो को अपने दोस्तों के साथ share करो Thank you